भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया आपसे कुछ ही घंटे बचे हैं। ये महामुकाबला, महाटक्कर अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होगी और टीम इंडिया को रहना होगा सावधान, क्योंकि नॉकआउट्स में ऑस्ट्रेलिया को हराना होगा नहीं इतना आसान। अब सावधान नहीं होगा आसान, हमने तो राइमिंग की कर दी शुरुआत। आप क्या कहना चाहेंगे, ऑस्ट्रेलिया से टक्कर है, कितनी मुश्किल, कितने चैलेंजेस, क्या कुछ रहने वाला अखिल?
काटे नहीं कटते दिन और रात। पहले तो मैं यही कहूँगा, इंतजार नहीं हो रहा है मेरे से फाइनल का।
हम्म आज सारे शायराना मिजाज में आए हैं।
टॉस कब होगा यार?
टॉस कब होगा, कौन बनेगा टॉस का बॉय?
मैं इंतजार कर रहा हूँ बस जल्दी से डेढ़ बजे ये घड़ी की सुइयां मेरे से बर्दाश्त नहीं हो रही हैं। फाइनल शुरू हो जल्दी से। और सावधान रहने वाली बात तो यार, दोनों टीमें फाइनल पहुंच चुकी हैं, तो अपने आप में दोनों चैंपियन हैं। फाइनल तक पहुंचना अपने आप में एक बड़ा टास्क होता है, बड़ी डील होती है। आपने डील क्रैक कर लिया, आप ऑलरेडी फाइनल जीत, चैंपियन आप ऑलरेडी बन चुके हैं। अब असली चैंपियन हम चाहते हैं कि टीम इंडिया बने। ट्रॉफी को उठाएगा, बड़ा सवाल ये होने वाला है। अ, अंकिता, इंडिया
डेफिनेटली इंडिया, क्योंकि सारे जो हम कहते हैं ना कि आ, आ, सारे जो चित खाने होते हैं वो हमारे फेवर में ही नजर आते हैं, चाहे वो बॉलिंग की बात हो, चाहे बैटिंग की बात हो, फील्डिंग की बात हो, और अपना होम ग्राउंड भी है तो सपोर्ट भी रहेगा, फैंस भी वहां पर मौजूद रहेंगे, हमारा भी सपोर्ट रहेगा, तो डेफिनेटली टीम इंडिया ही जीतेगी।
हम्म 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 नहीं, फैंस के लिए तो पैट कमिंस बोल चुके हैं ना। आज सुबह आपको बता दें, सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया के कप्तान पैट कमिंस ने की प्रेस कॉन्फ्रेंस, काफी ज्यादा एक्साइटेड नजर आ रहे थे, कॉन्फिडेंट नजर आ रहे थे और उन्होंने कहा कि इस चीज से अच्छी कोई बात नहीं होती कि आप सवा लाख क्राउड को बिल्कुल शांत कर दें, एकदम सन्नाटा छा जाए मैदान पर।
अरे बाप रे।
कह रहे थे मेरे लिए इससे बड़ी बात कोई नहीं होती। तो मतलब आप उनका कॉन्फिडेंस देख रहे हैं।
और अभी उनका कॉन्फिडेंस, और कल से वो मिचेल मार्श का बयान वायरल हो रहा है कि आईपीएल में उन्होंने कहा था ना कि फाइनल होगा इंडिया ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करेगा, 415 बनाएगा और इंडिया को पैंसठ पर ऑल आउट कर देंगे और ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप जीत जाएगा।
हाँ। हम्म
कल से दोनों चीज़ें बड़ी ट्रेंडिंग में हैं।
हम्म
सपने देखना बहुत अच्छी बात है। मैं भी सपने देखता हूँ कि काश मैं पीएम होता, काश मैं अमिताभ बच्चन होता, काश
हकीकत
हम्म हम्म
सचिन तेंदुलकर होता। खैर, लेकिन सब कुछ इंडिया के पक्ष में, हक, हकीकत में रहना चाहिए।
हकीकत हकीकत में रहना चाहिए। हम्म
बिल्कुल हकीकत में रहना चाहिए। सब कुछ इंडिया के पक्ष में है। क्राउड जब एक साथ चिल्लाता है ना वंदे मातरम, चक दे इंडिया, प्रेशर इंडिया पे नहीं होता था, प्रेशर ऑस्ट्रेलिया पे होता है।
हम्म उन्हें कहाँ समझ में आता है चक दे इंडिया वंदे मातरम का क्या मतलब है?
यार समझ में नहीं आता, लेकिन <laughs> जब
<laughs>
लेकिन वो गूंज तो समझ में आएगी ना।
इतने सारे लाखों लोग जब चिल्लाएंगे ना, अपने आप आपके पैर थर थर कांपेंगे।
एक एक रन पर, एक एक चौके पर जब वो तालियां बजेंगी ना तो गड़गड़ाएंगी पैट कमिंस और सभी ऑस्ट्रेलिया के खेमे में भी, लेकिन
तब तब ना वो शमी शमी की बाउंसर या रोहित के छक्कों से डर नहीं लगेगा, तब वो पैर कप कपकाएंगे कि यार इतना शोर कहाँ से आ रहा है, क्यों आ रहा है।
पैर कम कम आएंगे। और, और अरे यार आपने मुझे भुला दिया, एक और चीज कही थी पैट कमिंस ने, अब मैं भूल चुका हूँ हालांकि वो चीज क्या थी,
कोई नहीं, वो बाद में हम
याद कीजिए।
वो जैसे याद आएगी मैं आप लोगों
जी
याद आएगी बात
को
जी जी
करेंगे।
बताऊंगा। लेकिन उससे पहले जिस हाँ याद आ गया इनफैक्ट <laughs> पैट कमिंस ने कहा कि इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया जो लीग स्टेज मैच खेला गया, उन्होंने कहा कि अगर हम विराट कोहली का कैच पकड़ लेते तो हम वो वाला मुकाबला जीत गए थे, सिर्फ एक गलती हमसे हुई
पकड़ लेते थे ना,
लेते
थी, हम पूरे मैच में ऑस्ट्रेलिया से ऊपर थे, इंडिया से ऊपर थे और वो मैच हमारी जेब में था, सिर्फ हमसे एक गलती हुई। लेकिन क्या एक गलती हुई, सवाल ये है।
गलती तो हुई थी, मिचेल मार्श ने कैच छोड़ा उस मैच में ऑस्ट्रेलिया की।
नहीं, ये एक ही गलती हुई या बहुत सारी गलतियां हुई थी? हम्म हम्म
नहीं, एक ही गलती थी
मेरे हिसाब से एक ही गलती
हम्म
मेरे हिसाब से, बहुत बड़ा ब्लेंडर था, पांच रन पे थे शायद।
थी, वो विराट कोहली का कैच।
रन एक सौ निन्यानवे बनाए, वो कोई दिक्कत नहीं थी उनकी।
दो पे तीन थे, दो पे तीन थे हम इंडिया वाले।
<laughs> नहीं, एक सौ निन्यानवे रन बनाए वो तो ऑब्वियसली दिक्कत थी, लेकिन आप गेम में आ भी गए थे ना।
हम्म हम्म
आप दो पे तीन होने के बाद आप मैटर नहीं करता था कि इंडिया को
हम्म।
हम्म
200 बनाना है। आपने तीन बड़े खिलाड़ियों को आउट किया, रोहित चले गए, केएल राहुल चले गए, श्रेयस अय्यर चले गए जो कि मिडिल ऑर्डर के धांसू
हम्म
हम्म।
बल्लेबाज हैं। उसके बाद कोहली शायद पाँच या ग्यारह रन पर उनका कैच छूटा था, पाँच पे थे,
पाँच पे थे। हम्म।
हम्म
पाँच पे थे। मिचेल मार्श ने बड़ा ही सिंपल सा कैच छोड़ा, वहां पे अगर वो कैच पकड़ते मैच बन जाता, क्योंकि हार्दिक पांड्या, केएल राहुल इतना थोड़ा प्रेशर में रहते।
और पहला मैच था
बिल्कुल
पहला ही मैच था ऑब्वियसली,
ना, पहला मैच था तो डेफिनेटली वहां पर अगर वो कैच नहीं मिस होता तो शायद आ, हम कहते हैं ना कि बाजी ही पलटी होती पूरी और
बाजी पलटी
बिल्कुल
टीम इंडिया का थोड़ा सा हम कहते हैं ना कंपैरिजन थोड़ा थोड़ा डाउन होता है।
कुछ हम्म कुछ हाँ
लेकिन वही है ना कि सपना है वो सपना ही रहने दीजिए, हकीकत में जीने की जरूरत है।
अब अब ऐसे अगर वो कह रहे हैं कि पकड़ लेते, अब ऐसे कितने सारे लेते अगर मैं उठा लूं, अगर सचिन 2003 के फाइनल में आउट ना होते तो हम वर्ल्ड कप जीत जाते।
बिल्कुल।
हम्म अगर मैक्सवेल आउट हो जाते तो आप
2015 में हाँ
फाइनल
सेमीफाइनल से बाहर हो जाते।
दो हजार
बहुत कुछ है। चलिए चौधरी ब्रदर्स हैं हमारे साथ, कह रहे हैं कल विराट कोहली मारेगा रन, ऑस्ट्रेलिया को धोएगा, कल विराट कोहली 200 प्लस रन मारेगा।
वाह।
आपकी भी कुछ कमेंट्स हैं, आप भी आ सकते हैं, चर्चा में शामिल हुई है, आप भी कमेंट्स कीजिए। एक पोल भी आपको नजर आ रहा होगा, क्या मिचेल स्टार्क के जाल में फंसेगी टीम इंडिया? इकसठ फीसदी लोगों का मानना है कि नहीं फंसेगी अभी भी। अरे बहुत बाप रे बाप, बयालीस फीसदी, पैंतालीस फीसदी लोग कह रहे हैं हाँ फंसेगी और पचपन फीसदी लोग कह रहे हैं नहीं फंसेगी। यानी कि ये फिफ्टी फिफ्टी हो रहा है भाई मामला। ऑस्ट्रेलिया से डर रहे हैं लोग, क्या डरने की जरूरत है? क्या टीम इंडिया इस मुकाबले को जीत रही है, हार रही है? ये बड़ा सवाल है। सबसे पहले बात मिचेल स्टार्क की, आप सभी लोगों से भी पहला सवाल यही आता है, Mitchell Starc versus Rohit Sharma, ये बैटल कौन जीत रहा है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। आपसे सबसे पहले जानते हैं। चलिए अंकिता, इस बार आप।
देखिए ट्रेंट बोल्ट का एक बहुत बड़ा खौफ था, हम कह रहे थे कि न्यूजीलैंड के खिलाफ विराट विराट कोहली और रोहित शर्मा बहुत फंसते हैं उनकी गेंद पे, लेकिन फिर उनका भी नट बोल्ट ढीला हो गया।
हम्म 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 हम्म
तो यहाँ पर भी यही देखिए स्टार्टिंग में भी
प्रिडिक्शन वाली बॉल है ये हमारे अखिल जी के हाथ में, ये आप पकड़िए और प्रिडिक्शन कीजिए रोहित शर्मा का स्कोर कितना होने वाला है।
लाइए,
आप दर्शक भी बताइए कल रोहित शर्मा कितना स्कोर बनाने वाले हैं। प्रिडिक्शन बॉल है अंकिता के हाथ में, रोहित शर्मा का स्कोर
देखिए हाँ तो देखिए मेरे हिसाब से अच्छा स्टार्ट देंगे और सिक्सटी हाँ शतक तो आने वाला शुभमन गिल के बल्ले से डेफिनेटली।
सिक्सटी रन
हाँ ये मैंने भी प्रेडिक्शन की थी दो दिन पहले,
हम्म
दो दिन पहले। आप भी प्रिडिक्शन कीजिए, गेंद हाथ में, प्रिडिक्शन बॉल आपके हाथ में है। रोहित शर्मा का स्कोर
दर्शकों से भी
फोर्टी प्लस। एक एग्जैक्ट
फोर्टी प्लस
नहीं नहीं नहीं,
स्कोर बताऊं,
प्लस माइनस नहीं, यहाँ
एक एक एक
एक एग्जैक्ट स्कोर
पे यहाँ पे एक आंकड़ा दे दीजिए, करीब होगा आपका तो आपको
फिफ्टी
पचपन।
इनाम दिया जाएगा।
पचपन।
पचपन साठ। और ये आप भी बताइए, हम तो यहाँ पर चॉकलेट्स बांटेंगे मैच के बाद। चौधरी ब्रदर अभी भी कह रहे हैं किंग पर पूरा भरोसा है।
आप भी बताइए चिराग।
मेरे हिसाब से रोहित शर्मा बनाएंगे थर्टी फाइव रन। थोड़ा सा मैं एज दे रहा हूं आगे अपने बल्लेबाज।
चलिए कोई बात नहीं। देखिए यहाँ पर अमित पुरी कह रहे हैं कि इंडिया ही जीत रहा है 350 प्लस स्कोर आएंगे।
हम्म, आप लोग भी कमेंट्स कीजिए यार। रोहित शर्मा का स्कोर सवाल आपसे हमने पूछा है कमेंट बॉक्स में, आपको क्या लगता है जरूर बताइए।
हम्म।
बावन फीसदी लोगों को लगता है कि स्विंग के जाल में फंस जाएगी और अड़तालीस फीसदी लोगों को लगता है कि फंस जाएगी और बावन फीसदी लोगों को लगता है कि नहीं फंसेगी। रोहित शर्मा के स्कोर की भी बात कर रहे हैं, खेलने का तरीका रोहित शर्मा ने बदला है, अप्रोच बदला है अखिल और अंकिता, क्योंकि जिस तरीके से पहले मैच में जो रोहित शर्मा थे थोड़ा सा स्टार्ट धीमा देते थे, डर के खेलते थे। अब विकेट्स पर आएंगे तो पहले सीधे बल्ले से खेलेंगे, फिर टुक करेंगे, एक छोड़ेंगे, एक टुक करेंगे और पहला ओवर कोशिश करते थे कि खाली निकाल दें, लेकिन अब अब कहते हैं कि नहीं भाई,
खाली निकाल दें।
आ जाओ मैदान पर,
आप ट्रेंट बोल्ट हो, आप मिचेल स्टार्क हो, आप कोई भी हो, मुझे फर्क नहीं पड़ता।
आइए मैदान पर, आइए मैदान पर और पुल शॉट के साथ स्वागत करते हैं आपका।
अभी है ना, शुभमन गिल ने सेमीफाइनल के बाद कहा कि पहले दस ओवर में सारा काम रोहित भाई का है,
हाँ, पुल,
हाँ, रोहित भाई करते हैं,
मैं बस सिंगल लेता हूँ और मैं नॉन स्ट्राइकर एंड पे इधर चौका, इधर छक्का, इधर चौका, इधर छक्का, अपनी गर्दन रोटेट करता हूँ।
हाँ, हम्म, बिल्कुल,
और ये काम बखूबी रोहित ने पूरे वर्ल्ड कप में निभाया है। एक पहला मैच था, आप चलिए छः गेंदें आपने खेली, डक पर आउट हुए, लेकिन उसके बाद उन्होंने पीछे मुड़ के नहीं देखा है।
हम्म,
एक शतक भी अफगानिस्तान के खिलाफ आया, तीन अर्धशतक आ चुके हैं और जो फोर्टीज़ की उनकी नॉक रही हैं, काबिल तारीफ।
हम्म,
बिल्कुल, उन पे बात करेंगे फोर्टीज के नॉक के बारे में भी। विनोद जी हैं, वो कह रहे हैं कि 150 रोहित शर्मा भारत को तबाह जिला देगा।
अरे वाह,
पता नहीं क्या लिखना चाह रहे हैं बाद में,
तबाह कर देगा, मतलब इंडिया ऑस्ट्रेलिया को तबाह कर देगा।
तबाह कर देगा ऑस्ट्रेलिया को, तबाह कर देगा।
ऑस्ट्रेलिया को तबाह कर देगा, शायद इन्होंने लिख दिया भारत को तबाह कर देगा। तो सर
नहीं नहीं, ऐसा मत लिखिए विनोद जी।
देखिए अहमदाबाद में भारत बनाम, अहमदाबाद में भारत बनाम अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करूं तो तीन मुकाबले हुए हैं जहां पर
हम्म, क्या बात है।
और इसी मैदान पे क्वार्टर फाइनल जीता था ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट 2011 में।
हम्म, पवन जैन जी लिख रहे हैं best of luck India cricket team, best of India team ही जीतेगी, हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस है। आशु कुमार जी कह रहे हैं रोहित शर्मा 264 रन,
अरे बाप रे, तोड़ देंगे उसको।
तोड़ देंगे
ये कह रहे हैं 264 ही,
264,
264 कौन
हाँ
265।
कह रहे हैं ये?
बनाएंगे।
रोहित जी, आशु कुमार।
आश, आशु कुमार जी कह रहे हैं
आशु कुमार ऐसा हो गया ना तो बड़ा मजा आएगा यार, मैं पूरे न्यूज़ रूम में मिठाई बांटूंगा।
और और वो छोड़ो जो आपने कहा था ना कि मिचेल स्टार्क ने कहा था आ, कि भाई अगर 450 415 बनाएंगे हम,
क्या मिचेल मार्श
मिचेल मार्श ने।
मिचेल मार्श ने बोला था कि 415 बनाएंगे, तो अब देख लीजिए
हम्म
और पैंसठ पे ऑल आउट भी कर देंगे।
पैंसठ पे ऑल आउट भी कर देंगे, तो शायद ये उल्टा हो जाए हमारे लिए।
<laughs>
मतलब हम कह रहे हैं ना कि इस वर्ल्ड कप में टीम इंडिया एक भी मैच जीती नहीं है।
काश अभी अंकिता की जबान पर सरस्वती जी बैठी हो।
हम्म देखिए यहाँ पर अमित पुरी जी कह रहे हैं कि इंडिया पहले खेलता है तो टारगेट होगा 380 का, अगर ऑस्ट्रेलिया पहले खेलता है तो 200 पर ऑल आउट हो जाएगा।
नहीं, तीन सौ अस्सी जिस तरीके की कल विकेट दिखी है उसको देख के तो नहीं लगता तीन सौ अस्सी स्कोर होने वाला है। तीन सौ नहीं नहीं, दो सौ अस्सी तक की मुझे विकेट लगता है, दो सौ अस्सी स्कोर शायद इस विकेट पे अच्छा रहेगा।
बहुत है, हाँ मेरे हिसाब से 300 भी नहीं हो पाएंगे शायद पिच। हाँ
हम्म
देखिए अगर हम यहाँ पर श्रेयस अय्यर की बात करें तो श्रेयस अय्यर ने 10 मैच में 526 रन बनाए हैं और मतलब कमाल का इनका प्रदर्शन देखने को मिला है। नंबर 4 पर बैटिंग करते हैं और शायद
बिल्कुल, और किसी ने किसी ने उम्मीद नहीं की थी कि 500 प्लस रन श्रेयस अय्यर के नाम के आगे लगे होंगे, वो भी लगातार दो शतक के साथ।
हम्म
बिल्कुल।
बिल्कुल विराट कोहली,
आ, कुछ कमेंट्स भी आ रहे हैं। विराट कोहली की भी बात करेंगे, 10 मैच 711 रन है, उनके तीन शतक लगा चुके हैं। ए के भट्ट जी लिख रहे हैं 400 से भी ज्यादा बनेगा, रोहित 150 से 200, शुभमन गिल 150, विराट कोहली 120।
अरे वाह, मतलब सबके शतक आने वाले हैं।
मतलब 200, 150, साढ़े तीन सौ, साढ़े चार सौ, अच्छा इन्होंने 400 बना दिए हैं और तीन बैट्समैन से ही बनवा दिए इन्होंने।
हम्म।
विनोद जी कह रहे हैं ऑस्ट्रेलिया को दूसरी इनिंग्स में 80 नंबर देर कर देगी टीम इंडिया, 80 रन, रन पर ही ढेर कर देगी टीम इंडिया, इसमें इंडिया का टारगेट 450 होगा। पवन जैन जी कह रहे हैं बेस्ट ऑफ लक, आप भी आइए चर्चा में शामिल हो जाइए, कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं टीम इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, बड़ा मुकाबला।
बिल्कुल।
मोहम्मद शमी चमके हैं गेंद के साथ, लेकिन उनकी बात करेंगे गेंदबाजों की। सबसे पहले रोहित शर्मा और शुभमन गिल, वो जो स्टार्ट देते हैं आ, उस तरीके का स्टार्ट एक बार फिर से उम्मीद होगी, लेकिन खुदा ना खास्ता जिस तरीके से पहले मैच में हुआ अगर वैसा हो जाता है तो क्या हमारा मिडिल ऑर्डर भी तैयार है?
दोनों चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी। क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है। अब निश्चित तौर पर इंडिया ने इंडियन टीम को सपोर्ट करेंगे, लेकिन क्रिकेट की रियलिटी यही है, एक नया दिन होता है, हर दिन एक नया ओवर लेकर आता है।
हम्म
रोहित शर्मा के सामने थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है क्योंकि फियरलेस होकर क्रिकेट खेलते हैं, लेकिन हाँ जैसा आपने कहा ना कि
आउट होने का डर नहीं है उनको।
हम्म।
अगर वो दो पे तीन वाला सिनेरियो होता है या रोहित शर्मा भी आउट हो जाते हैं पहले पाँच ओवर के अंदर, तो टीम इंडिया के ऊपर थोड़ा प्रेशर रहेगा, क्योंकि अभी तक रोहित शर्मा क्या कर रहे हैं, आठवें नौवें ओवर तक आउट होते हैं, कभी कभी पूरा दस ओवर का पावर प्ले भी
हम्म
हम्म।
निकाल रहे हैं, तब तक सत्तर पिचासी बोर्ड पे लगे होते हैं।
कम से कम सत्तर रन अस्सी रन बोर्ड पे लगे होते हैं। हम्म हम्म
जब वो पहला विकेट गिरता है उसके बाद कोहली आके मोमेंटम सेट करते हैं, जो कि उनको पता है वनडे क्रिकेट के महारथी हैं, उनको क्या करना है उनको बखूबी पता है, कोई उनको नहीं सिखा सकता।
हम्म
लेकिन अगर दूसरे तीसरे ओवर में या पहले ओवर में रोहित आउट हो जाते हैं, अंडर फाइव ओवर के अंदर रोहित शर्मा आउट होते हैं, तो कोहली के ऊपर प्रेशर रहेगा, नई गेंद उनके सामने होगी, नई गेंद का हुआ है ना वो रोहित शर्मा ने खत्म किया हुआ है, लेकिन कोहली आएंगे, नई गेंद उनको परेशान करेगी।
हम्म हम्म
अय्यर राहुल थोड़ा बहुत स्ट्रगल टीम इंडिया करती हुई नजर आ सकती है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से।
हम्म बिल्कुल। ए के भट्ट जी लिख रहे हैं इंडिया जीत रही है, कोई नहीं रोक सकता, टीम कोई भी हो, इंडिया टीम को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। और इस तरीके की अप्रोच भी रही है। वो कह रहे हैं आप ले आइए, कोई बात नहीं, आप तिरासी वाली वेस्ट इंडीज ले आइए, आप तीन वाली ऑस्ट्रेलिया ले आइए,
कोई बात नहीं,
कोई भी ले आओ,
न्यूजीलैंड को भी सबक सिखा दिया हमने।
आप पंद्रह वाली ऑस्ट्रेलिया ले आइए, आप उन्नीस वाली इंग्लैंड ले आइए, कोई भी ले
हम्म।
कोई भी ले आओ, कोई
आइए आप,
किसी को भी ले आइए।
इन, इन सबका कॉम्बिनेशन भी ले आओगे ना तो भी हम सबके बाप हैं।
हम्म तो भी हम सबके बाप हैं। ये तो इनफैक्ट इस वर्ल्ड कप में खेल ही कुछ इस तरीके का दिखाया है, क्योंकि हर हर मैच में एक नया स्टार मिला है अंकिता हमें।
हम्म। बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि एक तरफ से ही रन आ रहे थे या एक तरफ से विकेट्स आ रही थी, सबका कंट्रीब्यूशन है इसमें।
बिल्कुल।
एक भी खिलाड़ी आप ऐसा नहीं कह सकते कि यार इस खिलाड़ी ने तो कुछ नहीं किया। तो अगर आपकी पूरी टीम फॉर्म में होती है तो फिर इस तरीके की बातें अक्सर की जाती है कि वर्ल्ड कप तो हमारा ही है।
हम्म। बिल्कुल, क्योंकि अगर हम किसी भी डिपार्टमेंट में बात करें अखिल और चिराग, तो हर एक डिपार्टमेंट यहाँ पर मतलब सौ प्रतिशत अपना भागीदारी दे रहा है। और अगर हम फॉर्म की बात करें तो हर एक बल्लेबाज, हर एक गेंदबाज फॉर्म में, चाहे वो जडेजा की बात हो, बुमराह की बात हो, शमी जो कि मतलब सात विकेट लेकर आ रहे हैं न्यूजीलैंड के खिलाफ, तो वही आ, वही कहते हैं ना कि हमारा ही वर्ल्ड कप है।
हम्म
अप्रोच देखिए जो जिस तरीके से स्टार्ट देते हैं रोहित शर्मा, वो मतलब अपना मैं कहूँगी रिकॉर्ड्स की बराबरी नहीं करते, या फिर मैं कहूँगी कि शतक पर नहीं जाते, वो नंबर्स लेते हैं, बस नंबर्स स्कोर पे अच्छा स्टार्ट दिलाने की कोशिश करते हैं।
हम्म अच्छा स्टार्ट दिलाने की कोशिश करते, लेकिन क्यों नहीं जाते शतक के पीछे?
देखिए मेरे हिसाब से शतक के लिए अगर आप जाएंगे तो फिर आपके दिमाग में यही चीज़ रहेगी ना कि मतलब कहीं ना कहीं मुझे स्लो स्टार्ट करना पड़ेगा,
Exactly.
हम्म।
स्लो, क्योंकि आप 50 बनाने के चक्कर में फिर भी आप रहोगे ना कि 50वां अर्धशतक या फिर अर्धशतक आने वाला है, तो हम एक ओवर भी मेडल चला जाता है कभी-कभी, तो वो चीज़ें नहीं करनी आपके माइंड में।
हम्म। हम्म। अखिल जी, क्या एक ओवर मेडन नहीं कर सकते रोहित शर्मा के शतक के लिए हम?
क्योंकि नहीं नहीं मैं मैं नहीं मानता कि रोहित शर्मा को अपने शतक के लिए 50 के लिए जाना चाहिए। अगर ऐसा होता ना तो इस समय 560 रन तो उनके हैं ही, लेकिन तीन चार फिफ्टी और होती। 48 पे आउट हुए हैं, सैंतालीस पे आउट हुए हैं, 44 पे आउट हुए हैं, 40 पे आउट हुए हैं।
हम्म।
अगर उस बंदे के दिमाग में होता 50 करनी है, वो चीज़ आपको प्रेशर क्रिएट
हम्म। बिल्कुल।
हम्म।
करती है। ऐसा हमने विराट कोहली के साथ देखा है। हालांकि मैं ये नहीं कहूँगा विराट अपने लिए खेले, क्योंकि पिच एंड में जाकर थोड़ा स्लो होती है। ट्रिकी विकेट था वानखेड़े का, जहाँ पे काफ़ी सवाल हुए,
और यार अखिल, ये भी अच्छी बात है ना कि मतलब विराट ने तब खेला था जब आपके विकेट्स गिर गए थे, तो थोड़ा स्लो अगर आप लास्ट में करते हो तो उसमें गलती किसी की नहीं होती, आप आप टीम के लिए
क्योंकि मोमेंटम सेट रहता है।
हम्म।
बिल्कुल, क्योंकि स्कोर बोर्ड पे अगर आपके साढ़े तीन सौ रन बन गए या फिर मैं कहूँगी अगर चार सौ रन भी बन गए तो एक प्रेशर क्रिएट हो जाता है सामने वाले टीम के ऊपर, तो शायद यहाँ पर अप्रोच सही है यार, मतलब आपको शतक और बहुत उस पर जाने की जरूरत नहीं है।
बिल्कुल। अप्रोच सही है।
लेकिन मैं यहाँ पे बात करूंगी कि आ,
हम्म। हालांकि मेरे हिसाब से जो मैं मानता हूँ, मुझे लगता है कि यार एक ओवर ठीक है यार, आप ले सकते हैं अगर आप शतक बनाएंगे, क्योंकि जब रोहित शर्मा शतक बनाते हैं ना तो फिर वो 100 110 वाला शतक नहीं होता, वो 180 200 वाला शतक होता है, वो वो
ये वो तो डैडीज हंड्रेड होती है, नो डाउट।
लेकिन यार कहीं ना कहीं कैप्टन, कहीं ना कहीं कैप्टन, आप लोगों को लगता है, आप लोगों को लग, लग रहा है कि मतलब कैप्टन का भी थोड़ा प्रेशर होता है, कैप्टनसी का भी प्रेशर होता है?
264 वाला शतक भी होता है। तो अगर एक ओवर के खराब होने से मेरे हिसाब से इस बार तो कोई कैप्टनसी का प्रेशर मतलब होता है आपके
नहीं, आपने कहा कि शतक नहीं आ रहा है, बहुत सारी चीजें होती हैं, तो
नहीं, शतक नहीं आ रहा, वो तो जो अखिल जी कह रहे हैं जैसा खेलना चाहिए रोहित को वैसा ही खेल रहे हैं और टीम के लिए खेल रहे हैं, अपने लिए बिल्कुल नहीं खेल रहे हैं। लेकिन मैं कह रहा हूं कि आप खेल सकते हैं शायद अपने लिए।
क्योंकि 2019 वाले वर्ल्ड कप में 5 शतक आए थे उनके, तो शायद वो कैप्टन नहीं थे तो वो पारी निकल गई, जिसे विराट इस वर्ल्ड कप में
बिल्कुल।
हाँ,
कर रहे हैं, तो ये चीजें
हम्म।
वो वही चीज़, ये बात अंकिता ने बड़ी सही उठाई, क्योंकि 19 में पांच शतक रोहित के थे, कोहली का शतक नहीं था।
होती हैं शायद। नहीं था,
हम्म।
पांच फिफ्टी प्लस स्कोर थे, वो भी लगातार।
हम्म।
इस वर्ल्ड कप में कोहली के तीन हंड्रेड हैं
बिल्कुल।
हम्म।
और रोहित तीन फिफ्टी लगा चुके हैं, हंड्रेड रोहित का भी है।
एक शतक
हम्म।
लेकिन बात इस समय रोहित के हंड्रेड की नहीं हो रही, कईयों को तो पता भी नहीं होगा कि रोहित ने हंड्रेड लगाया है, क्योंकि वो चालीस, सैंतालीस, अड़तालीस की जो पारियां हैं ना, वो शतक से बहुत इंपॉर्टेंट रही हैं।
हम्म। ये जब आप स्कोर कार्ड देखेंगे ना, मतलब आप शायद 10 साल या 15 साल बाद जब आप देखेंगे 2023 वर्ल्ड कप में ये जो हर मैच का स्कोर कार्ड देखेंगे, उसमें शायद आपको रोहित शर्मा उतने ज्यादा स्कोर कार्ड्स में नजर नहीं आएंगे, लेकिन इन पारियों का जो इंपैक्ट है वो बहुत ज्यादा है।
क्या हुआ
एक पोल जो हमने किया था उसका रिजल्ट आ चुका है। मिचेल स्टार्क के जाल में फंसेगी इंडिया, अट्ठावन फीसदी लोग मानते हैं नहीं फंसेगी, इकतालीस फीसदी लोग मानते हैं कि फंस जाएगी। एक नया पोल अब आपके सामने आ चुका है, कल कौन होगा मैच का हीरो? तैंतीस फीसदी लोग विराट कोहली, तैंतीस फीसदी लोग रोहित शर्मा, बाईस फीसदी लोग मानते हैं मोहम्मद शमी और ग्यारह फीसदी लोग कह रहे हैं जसप्रीत बुमराह। मृणाल जी कह रहे हैं आईसीसी में पहली बार इंडिया बिना कोई मैच हारे कप जीतने वाली है। ए के भट्ट जी कह रहे हैं रोहित शर्मा नहीं आउट होने वाले, इस वर्ल्ड कप में उनका बेस्ट आना अभी बाकी है।
क्या बात है।
गजब की बात है ये। विनोद जी कह रहे हैं रोहित शर्मा शुरुआत अच्छी देंगे और हमारे कोहली साहब पारी को आगे करेंगे।
अंत कर
रवि जी कह रहे हैं भारत ही जीतेगा, भारत को टारगेट ऑस्ट्रेलिया को देना पड़ेगा 350 का।
और इसके अलावा भी कुछ सारे कमेंट्स आ रहे हैं। रोहित शर्मा को तेज शुरुआत देनी होगी, रवि जी कह रहे हैं। आप भी कुछ कहना चाहते हैं तो आप भी दीजिए। अब एक बात थी,
देखिए यहाँ पर शैलेश कह रहे हैं कि शुभमन गिल के बल्ले से 150 रन निकलेंगे, रोहित शर्मा 100 लगाएंगे।
मतलब हर किसी को ये चीज अच्छी है इस वर्ल्ड कप में कि हर खिलाड़ी पर कॉन्फिडेंस है।
बिल्कुल।
सबने किया है ना, ऐसा नहीं है कि एक मैच में एक हीरो बन के आया है, जैसा आपने भी कहा कि हर मैच में अलग हीरो था।
हम्म हम्म
आपने 10 मैच जीते, 10 के 10 में अलग प्लेयर ऑफ द मैच आपके सामने निकल कर आए हैं। तो ये टीम की यूनिटी है, टीम की बॉन्डिंग बड़ी स्ट्रांग है और हर खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ी की सफलता को इंजॉय कर रहा है।
हम्म हम्म
यही कारण है कि टीम इस समय नंबर वन है।
नंबर वन है।
डेफिनेटली।
आ, विराट कोहली जिस तरीके से उनको बहुत कुछ बोला जाता है, हालांकि हम ये चीज़ नहीं कह रहे हैं, इसको बढ़ावा भी नहीं दे रहे हैं, लेकिन आ, सेल्फिश हो गए हैं रोहित, जिस तरीके से खेल रहे हैं उस तरीके से विराट कोहली नहीं खेल रहे हैं, थोड़ा सेल्फिश हो गए हैं। किस हद तक ये बात आपको ठीक लगती है अखिल और अंकिता? क्योंकि सौ बन रहे हैं, लेकिन क्या अपने शतक के लिए थोड़ा सा धीरे हो जाना या धीरे ना भी होना, मेरे हिसाब से तो ये चीज़ है कि वो बार बार कुछ वीडियोस भी वायरल हो रहे थे कि बार बार ड्रेसिंग रूम में पूछते हैं मैं ठीक खेल रहा हूँ, स्ट्राइक रेट ठीक है, कुछ इशारे करते हैं, और हर बार जब वो स्कोर करते हैं टीम इंडिया अच्छा प्रदर्शन करती है, अच्छे टोटल तक पहुंचती है, जिस हिसाब से पार स्कोर होता है उस ग्राउंड पे।
पहले अगर हाँ सॉरी पार स्कोर होता है।
तो क्या आपको भी लगता है कि विराट कोहली सेल्फिश है या ऐसा कुछ है?
अच्छा, मुझे वो इशारे लगता था कि वो अनुष्का को देख के करते हैं कि आप ठीक बैठी हैं क्या? <laughs> नहीं, मुझे नहीं पता था। खैर एक चीज़ आप मानोगे,
नहीं, जिस मैच में अनुष्का नहीं आई उस मैच में भी कर रहे थे। अब ऐसा मत समझना कि किसी और को कर रहे थे, ड्रेसिंग रूम में ही कर रहे थे।
अच्छा <laughs> नहीं, अभी लाइव लाइव आने से पहले मैं ट्विटर पे देख रहा था, ऐसे थम्स अप करते हुए था, रिएक्शन था, अश्विन और शार्दुल ठाकुर भी पीछे मुड़ के देखते हैं,
हम्म
हम्म
वो ड्रेसिंग रूम के लिए ही था।
हम्म
लेकिन एक चीज़ आप देखो, साउथ अफ्रीका के केस हंड्रेड आया था, बांग्लादेश वाला हंड्रेड तो खैर बहुत ही अलग हंड्रेड था, उसकी तो बात नहीं करूंगा। साउथ अफ्रीका वाले हंड्रेड में क्या हुआ था चिराग, और जो पिछले मैच में न्यूजीलैंड था, एटीज़ के बाद थोड़ा स्लो हुए थे।
हम्म
वहाँ पे लोग कहने लगे थे कि स्टैट्स पैडिंग उनके दिमाग में चल रही है कि पचास शतक है, उसका प्रेशर रहता है, कभी कभार प्लेयर अपने कंधों पर वो प्रेशर लेता है। शायद मुझे वो नज़र आया कि आपने वहाँ पे थोड़ा सा सेल्फिश अपने लिए हुए, जो कि कुछ गलत नहीं है।
हम्म
आप इतना अच्छा क्रिकेट खेल रहे हैं, आपकी टीम नंबर वन है, पॉइंट्स टेबल में नंबर वन है, सेमीफाइनल मैच आप खेल रहे हैं, थोड़ा सा अगर एक दो ओवर आप अपने लिए खेल लेंगे तो कुछ गलत मैं उसको नहीं मानता।
हम्म अंकिता।
मेरे हिसाब से बिल्कुल सही था, क्योंकि सामने साउथ अफ्रीका की टीम थी और हमने देखा था कि जिस तरीके से साउथ अफ्रीका की टीम उस वक्त चली आ रही थी, 428 का टारगेट था, फिर 300 प्लस स्कोर बनाया था। तो मेरे हिसाब से विराट कोहली के मन में ये भी रहा होगा कि अच्छी बात है ना कि वो रोहित और विराट इसीलिए तो दोनों अलग है ना, कि वो स्टार्ट अच्छा देते हैं लेकिन वो फिनिश बहुत अच्छा करते हैं।
हम्म
तो शायद यहाँ पर विराट के मन में यही चीज़ रही होगी कि स्कोर बोर्ड पे अच्छा स्कोर लगाना है और बिल्कुल ना गिरे, डेफिनेटली एग्जैक्टली।
स्कोरबोर्ड चलता रहे, विकेट्स ना गिरे और लास्ट में हम उसको यूटिलाइज कैपिटलाइज कर सके अच्छे से।
तो मेरे हिसाब से कोई सेल्फिश उनका गेम नहीं है।
बिल्कुल
और अच्छी बात है यार कि आप विकेट्स पे क्रीज पे टिके रहते हैं, जितनी देर आप रहेंगे उतनी अच्छी आप स्ट्राइक रोटेट कर पाएंगे।
बिल्कुल ठीक बात है। हम्म हम्म
आप देख भी रहे थे कि केएल राहुल ने खुद स्ट्राइक रोटेट की उनके लिए, तो सब कोई चाह रहा था यार कि उनके विकेट से, अरे माफ कीजिएगा, उनके बल्ले से
बिल्कुल
बल्ले से।
शतकीय पारी निकले।
और सेल्फिश वाली बात इसलिए भी आ जाती है क्योंकि नब्बे के बाद तो सिंगल ही लेते हैं, कोई चौका छक्का आता नहीं है, लेकिन जहाँ पे सौ पूरी हुई वहाँ पे वो
शतकीय पारी निकले।
उसके बाद।
गेंदबाज को कोई सम्मान नहीं देते, खुल के खेलते हैं। तो वहाँ पे भी लोग कहते हैं कि यार अभी दस रन चाहिए थे सौ के लिए तो बंदा स्लो हो गया, अब सौ हो गई है तो अब खुल के मार रहा है, तो जाहिर सी बात है कि वो अपनी सौ के लिए खेल रहा था।
हम्म।
ऐसे में मैं उसको गलत नहीं मानूंगा यार, उसने 48 शतक में कहूँगा, दो इन दो शतकों को लेके काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड वाला कि अपने लिए खेले।
बिल्कुल।
उससे पहले जो 48 शतक थे, 48 शतक मारना वनडे क्रिकेट में 300 वनडे के अंदर बहुत बड़ी बात है।
हम्म हम्म हम्म
सिंगल हैंडली विराट कोहली ने इंडिया को अनगिनत मुकाबले जिताए हैं, आप उंगलियों पे काउंट नहीं कर सकते इतने मुकाबले हैं। तो ऐसे में अगर 200 आ गई, क्या गलत कर दिया?
क्या गलत कर दिया? बिल्कुल ठीक बात है। आप भी बताइए यार, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, क्या विराट कोहली की इनिंग्स आपको सेल्फिश लगी थी? क्या विराट कोहली अपने लिए खेल रहे हैं, जिस तरीके के आरोप सोशल मीडिया पर कुछ लोग लगा रहे हैं, सिर्फ कुछ ही लोगों की मैं बात कर रहा हूं यहाँ पर। एनएसजी कह रहे हैं कल शमी को कौन रोकेगा, शमी रियल हीरो है। अखिल जी, अंकिता, कौन रोकेगा शमी को?
कोई नहीं।
कोई नहीं रोकेगा
<laughs> शमी
कोई नहीं रोक सकता।
क्योंकि अपने होम ग्राउंड में खेलेंगे यार वो, मतलब गुजरात के लिए खेलते हैं वो, गुजरात टाइटंस के लिए, तो डेफिनेटली उनका होम ग्राउंड ही मैं मानूंगी।
शमी अनस्टॉपेबल हैं।
और जिस तरीके के फॉर्म में शमी है तो रोकना उनको मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी लग रहा है।
हम्म
तो भाई शमी हो गए या बुमराह हो गए, स्टार्टिंग से परेशान करेंगे आपको।
हम्म बिल्कुल। एक पिकाचू यूजर है, वो कह रहे हैं कि आपके लिए अखिल जी की ये गौतम गंभीर जैसा क्यों साउंड कर रहा है? अब साउंड कर रहा है या बातें गौतम गंभीर जैसी कर रहा है? मैं इस
नहीं, मुझे ऐसा कई लोग बोलते हैं।
की नहीं की नहीं।
मैं मैं इनफैक्ट हम भी बोलते हैं, हम इन्हें बोलते हैं अखिल जी को कि आप गौतम गंभीर जैसा साउंड करते हैं, बातें वैसी नहीं करते हैं, बस सिर्फ साउंड करते हैं। एनएसजी कह रहे हैं best of luck captain Rohit Sharma. Akhilesh Pal ji कह रहे हैं Iyer is the best batter. अब इस खिलाड़ी के बारे में भी बात करनी बहुत ज़रूरी है यार, क्योंकि विराट कोहली, रोहित शर्मा जो स्टार्ट देते हैं, जो लेकिन जिस गति से श्रेयस अय्यर ने रन बनाए, इनफैक्ट छोड़ दीजिए दो शतक आए हैं, बहुत अच्छी बात है, रन लगातार आए हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन स्ट्राइक रेट जो श्रेयस अय्यर मेंटेन कर रहे हैं इस बार, गजब का।
हम्म बिल्कुल। हम्म
और आती जो लंबे लंबे छक्के लगाते हैं, उनको पता है कि जो स्टार्ट रोहित ने दे दिया, गिल ने दे दिया, कोहली का टिके रहना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म
कोहली को पूरी इंडिया चाहता है, जो ड्रेसिंग रूम है, टीम इंडिया की बात कर रहा हूँ, कि वो 48 या 50 ओवर तक टिके रहें,
हम्म
बिल्कुल।
टिके रहेंगे स्कोरबोर्ड चलता रहेगा।
हम्म
बाकी का काम खिलाड़ियों का है तेज़ी से रन बनाएं, कोहली के ऊपर से प्रेशर हटाएं, क्योंकि कोहली का टिके रहना ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वो काम के राहुल ने बखूबी किया है और श्रेयस अय्यर ने बखूबी किया है।
श्रेयस अय्यर
राहुल के रन नहीं दिखते क्योंकि कैमियो पारियाँ आई हैं, लेकिन अय्यर को बल्लेबाजी का पूरा मौका मिला है, इसलिए उनके 526 रन अंकिता, 526 रन हैं, दो शतक हैं और दो फिफ्टी प्लस स्कोर भी हैं।
बिल्कुल 526 रन है।
हम्म एक
यहाँ पर अमित पुरी जी कह रहे हैं कि विराट कोहली ठीक कर रहे हैं, मतलब हमने जो अभी बात की कि सेल्फिश वो क्रिकेट खेलते नहीं, उन्होंने कहा कि
हम्म
शतक
विराट कोहली ठीक कर रहे हैं, ऐसा ही खेलना चाहिए था विराट कोहली का, he is a good player.
Good player. A K Bhatt ji कह रहे हैं मुझे तो लगता है कि आ, इंडिया 500 रन बना रही है कल
best player.
अरे वाह,
अरे बाप,
अहमदाबाद की विकेट पे।
देखिए अहमदाबाद की विकेट में मेरे हिसाब से स्लो पिच है तो शायद ढाई सौ से ऊपर ही रन बनेंगे, 280 मेरे हिसाब से, क्योंकि पहला मुकाबला था जो था न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच 280 का ही था शायद
हाँ 280 मुझे लगता है कि
और पिच क्यूरेटर ने भी बोला ना कि 315 अगर आप बना लेते हैं वो तो विनिंग टोटल है
स्कोर। चेज कर बिल्कुल
वो विनिंग टोटल है।
यहाँ पर, तो वो आप आसानी से डिफेंड कर सकते हैं।
विनिंग टोटल है।
यहाँ पर बड़ा मैदान है, स्पिनर्स का रोल यहाँ पर बहुत ज़्यादा रहता है। अब एक तरफ एडम जैम्पा है, दूसरी तरफ कुलदीप यादव और रविंद्र जडेजा हैं। आप ऑब्वियसली ये मानते हैं कि इंडिया की जो स्पिन अटैक है वो ज़्यादा बेटर है, लेकिन एडम जैम्पा जिस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं वो कितना बड़ा थ्रेट हो सकते हैं।
शुरुआत में स्ट्रगल कर रहे थे, काफ़ी लोगों ने उनकी आलोचना भी की कि एश्टन एगर चले गए हैं, ऑस्ट्रेलिया दबाव में है, लगातार दो मैच हार गया है, लेकिन उसके बाद जो जैम्पा ने कमबैक किया, इंडियन कंडीशंस को परखा, उनमें अपने आप को खुद को ढाला और एक चीज़ बड़ी अच्छी रही है उनकी, हर मैच से पहले ऑप्शनल ट्रेनिंग भी होती है ना, सबसे पहले प्रैक्टिस करने जाते हैं, पिच को देखते हैं, पिच पे समय बिताते हैं, बॉलिंग के बाद आधा घंटा नेट्स पे अभ्यास करेंगे, उसके बाद भी विकेट को देखते रहेंगे।
हम्म।
वो उन्होंने बड़े अच्छे से अडप्ट किया। यही कारण है कि हर मैच में तीन विकेट, चार विकेट, स्टार्टिंग में तो दो मैचों में विकेट नहीं थे, लेकिन उसके बाद लगातार तीन मैच में फोर प्लस विकेट थे, चार चार चार, फिर तीन विकेट, बाईस विकेट ले चुके हैं। कल थोड़ा सा परेशान कर सकते हैं क्योंकि जैसा रिपोर्ट्स भी आ रही हैं, स्लो विकेट है, स्पिनर्स को मदद मिल सकती है, वहाँ पर शायद आप स्ट्रगल कर सकते, शायद।
हम्म। और ये भी चीज़ है, यहाँ पर ये वही पिच बताई जा रही है जिसपे इंडिया और पाकिस्तान की टीम वहाँ पर जल्दी ऑल आउट हो गई थी, एक सौ इक्यानवे बानवे बनाकर ऑल आउट हो गई थी, और वो भी पिच वहाँ पर लग रहा था कि वो विकेट धीमा है। उसके अलावा देखिए कमेंट्स आ रहे हैं अभी भी काफ़ी सारे। अभिषेक कुमार जी कह रहे हैं 320 रन इंडिया बना देगी। एनएसजी कह रहे हैं अय्यर अपनी टीम के लिए खेलते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है।
बिल्कुल।
और सभी लोग यहाँ पर कमेंट्स कर रहे हैं, आप लोग भी कमेंट कर सकते हैं, अपनी राय रख सकते हैं, आप क्या प्रेडिक्ट कर रहे हैं वो भी आप यहाँ पर हमें बता सकते हैं। एडम जैम्पा की बात हो गई, दूसरी तरफ केएल राहुल की बल्लेबाजी से ज़्यादा उनकी विकेट कीपिंग की बात करनी ज़रूरी है यहाँ पर, क्योंकि इससे पहले बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया जाता था केएल राहुल को एशिया कप से।
मैंने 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 खुद किया था।
आपने भी किया था?
हम सबने किया था, हम सबने किया था,
मैंने मैंने खुद हमेशा
मैंने भी किया था, मैं अब बता नहीं रहा था लेकिन मैंने भी किया था।
<laughs> नहीं, जो सही बात है, जो अच्छा करता है उसकी तारीफ होनी चाहिए।
हम सबने किया था।
इनफैक्ट मैं और अंकिता साथ में ही बैठते हैं। कई बार अंकिता ने मुझसे पूछा कि हमारी कमजोरियां क्या क्या हैं वर्ल्ड कप से पहले। मैंने हमेशा कहा था कि एक टीम इंडिया का जो माइनस पॉइंट है वो कीपिंग है, क्योंकि केएल राहुल की विकेट कीपिंग को लेकर मैं उतना श्योर नहीं रहता था।
हम्म। श्योर नहीं थे। हम्म।
लेकिन इस वर्ल्ड कप में जो डीआरएस के जितने भी कॉल लिए गए हैं, रोहित शर्मा हमेशा उनसे जाके पूछते हैं, बॉलर से तो पूछते ही नहीं, उनके हिसाब से बॉलर तो हमेशा कहेगा कुल
हम्म। हम्म। बिल्कुल। और केएल राहुल का जो बताते हैं वो सटीक बैठ रहा है हर बार।
सटीक बैठता है। और उसके अलावा जो कीपिंग उनकी रही है, कोहली का जो विकेट था उसमें पूरा क्रेडिट केएल राहुल का
डेफिनेटली
हम्म।
था, नीदरलैंड्स के अगेंस्ट जो था, और डाइव लगा के जिस तरीके से उन्होंने
हम्म।
साउथ अफ्रीका, बिल्कुल कमाल का।
कैच पकड़े हैं, रिमार्केबल, कमाल की परफॉर्मेंस।
हम्म
कमाल की परफॉर्मेंस है केएल राहुल की। विकेट कीपिंग में ये हम बात कर रहे हैं।
ए के जी लिख रहे हैं, इंग्लैंड की ओडीआई मैच में रिकॉर्ड है, टूट सकता है क्या, जो सबसे ज़्यादा रन उन्होंने बनाए हैं।
नहीं नहीं,
एन एस जी कह रहे हैं के एल राहुल ने तो धोनी सर को भी फेल कर दिया है, बहुत बड़ा इन्होंने कॉम्प्लीमेंट दिया के एल
चार सौ इक्यावन।
क्या कहा है इन्होंने,
राहुल अगर सुन, धोनी सर को पीछे छोड़ दिया है
धोनी सर को भी फेल कर दिया केएल राहुल ने।
किस चीज खेल रहा हो? अरे नहीं
कीपिंग कीपिंग कीपिंग।
विकेट कीपिंग में, कीपिंग में। तो ये सर, ये तो मतलब के एल राहुल अगर सुन रहे हैं तो ये मतलब उनके
देखिए अभी तो मतलब सीखने की बहुत ज़रूरत है,
ये बहुत बड़ी बात है,
बहुत बड़ी बात है।
लिए बहुत बड़ी बात है।
बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है।
जय राजपुताना जी लिख रहे हैं, मैं फैंटेसी इलेवन में टीम कैसे बनाऊं? सर आप गूगल कीजिए,
गिल को कप्तान बना दो, मैं तो कह रहा हूं कल गिल सौ मार रहा है
और अगर गिल ने रन नहीं बनाए तो ये आपको इनका इनका एड्रेस मैं आपको दे दूंगा पर्सनल चैट में।
तो मुझे भूल जाना।
गुड्डू दुबे जी लिख रहे हैं, अरे नाम बड़ा शानदार इनका, गुड्डू गुड्डू दुबे 350 रन इंडिया करेगा, तो ये इनका मानना है,
गुड्डू भैया, सभी को उम्मीद है कि कल इंडिया पहले बैटिंग करेगा और मतलब तोड़ फोड़ मचा देगा। ऑस्ट्रेलिया को इतने भी हल्के में मत लो। मैं चाहता हूं कि इंडिया जीते, तोड़ फोड़ मचाए, लेकिन उनके पास भी मिचेल स्टार्क हैं, जॉश हेजलवुड। जॉश हेजलवुड से मुझे बड़ा डर लगता है।
क्योंकि उस खिलाड़ी की बात कम होती है, उससे ओवर भी पूरे नहीं कराए जाते हैं, लेकिन खतरनाक है शुरुआत में खास तौर पर।
ये सबसे बड़ी चीज़ है, अब तक अब तक मैं समझ ही नहीं पाया हूँ पूरे वर्ल्ड कप में उसने दस ओवर क्यों नहीं डाले हैं,
शुरुआत में हमने देखा था।
हम्म
ये मेरी समझ से परे है। चौदह विकेट ले चुके हैं दस मैचों में, सेमीफाइनल में दो विकेट आए थे, आठ ओवर बारह रन थे सिर्फ अंकिता,
हम्म
हम्म
एक मेडन भी था, बारह रन देकर एक भी चौका छक्का उनकी गेंद पे नहीं पड़ा। और जॉश हेजलवुड इंडिया के सामने हमेशा खतरनाक रहते हैं। स्टार्टिंग में जो काम पेट, मिचेल स्टार्क करते हैं, पैट कमिंस करते हैं, उससे ही कई गुना मैं कहूँगा कि मुश्किल देते हैं जॉश हेजलवुड।
हम्म तो अखिल एक और भी बात है, देखिए किस तरीके से, जिस तरीके से टीम का परफॉर्मेंस रहा है उसमें हम बात करते हैं जैसे मिचेल मार्श की, और जब हम मिचेल मार्श की बात करते हैं, ग्लेन मैक्सवेल की बात करते हैं, तो इंडिविजुअल जो परफॉर्मेंसेज आए हैं दोनों ही
बिल्कुल बिल्कुल।
जी
खिलाड़ियों के, चाहे वो मिचेल मार्श की पारी हो, चाहे वो ग्लेन मैक्सवेल की पारी हो, बल्लेबाजी में कौन कौन सबसे बड़ा खतरा आपको लगता है? क्या आपको लगता है कि डेविड वार्नर सिर्फ हैं, या फिर उसके अलावा जो मिडल ऑर्डर है वो भी ऑस्ट्रेलिया का आपको काफ़ी ज़्यादा मजबूत नजर आ रहा है?
मैं आप सवाल दोबारा प्लीज़ रिपीट कीजिए।
मैं कह रहा हूं कि ग्लेन मैक्सवेल ने बहुत अच्छी पारी खेली, एक मिचेल मार्श ने बहुत अच्छी पारी खेली।
जी
अगर ऑस्ट्रेलिया का एक भी बल्लेबाज टिक जाता है तो क्या इंडिया को उस सिचुएशन की पार्टनरशिप ब्रेक करने के लिए पांच गेंदबाज काफी रहेंगे, फंस तो नहीं जाएगी? ऑस्ट्रेलिया किन किन बल्लेबाजों से प्रॉब्लम हो सकती है?
सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो स्टीव स्मिथ है। पूरे वर्ल्ड कप में भले ही ना चले हों, लेकिन इंडिया के अगेंस्ट नॉकआउट मैचेस में उनकी तीन पारियों में दो शतक हैं, एक 50 प्लस स्कोर है, यानी कि इंडिया के अगेंस्ट स्टीव स्मिथ हमेशा चलता है। इस वर्ल्ड कप में नहीं चला, लेकिन कल के मैच में मुझे डर लग रहा है कि वो चलेंगे।
हम्म
और अगर बात आती है पांच बॉलिंग ऑप्शन की,
स्टीव स्मिथ क्या पावर रेटिंग कर सकते हैं? क्या वो साठ में सौ बनाने वाले खिलाड़ी हैं?
यार वो गेम चलाना जानते हैं ना, वो गेम चलाना जानते हैं। जो काम इंडिया के लिए कोहली करते हैं, न्यूजीलैंड के लिए पिछले मैच में केन विलियमसन ने किया था, वो काम ऑस्ट्रेलिया के लिए लाबुशेन और स्मिथ करते हैं।
हम्म
और स्मिथ को चाहिए बस दस ओवर, अगर वो साठ सत्तर गेंदें खेल जाएंगे
हम्म हम्म
हम्म
उनका हंड्रेड पक्का है, उनके नाम के आगे सौ लिखा रहेगा।
हम्म
लेकिन जहां तक बात आती है पांच बॉलिंग ऑप्शन की, मैं फिर से कहूंगा, मैंने कल या परसों भी कहा था कि आपको हार्दिक पांड्या की कमी खली थी सेमीफाइनल में।
हम्म हम्म
मैं चाहूंगा कल आप सूर्य को बाहर बैठाओ, अश्विन को अंदर लेकर आओ, क्योंकि आपको चाहिए छः बॉलिंग ऑप्शन।
हम्म।
सेमीफाइनल मैच आप जीत गए, लेकिन एक समय में आप
हम्म।
स्ट्रगल कर रहे थे।
फंसे हुए थे, स्ट्रगल कर रहे थे, रोहित शर्मा परेशान थे, स्पिनर्स विकेट नहीं ले रहे थे, शमी ने आके आपकी लाज बचाई, लेकिन आपको हार्दिक पांड्या की कमी खली थी।
हम्म। हम्म। यहाँ पे हमने आपके इधर लिखवा दिया वर्ल्ड कप हमारा है, आपको कोई एतराज तो नहीं है?
पकड़ लूं मैं?
आप पकड़ लीजिए।
<laughs> हमारा ही है,
<laughs> कोई दिक्कत नहीं है। अंकिता, जिस तरीके से हम बात करते हैं लगातार हार्दिक पांड्या को, अभी तक टीम इंडिया ने उतना मिस नहीं किया, लेकिन हमें डर लगता है वो एक भी मैच जिसमें आपकी गेंदबाजी का कोई खिलाड़ी शायद ऑफ डे ना हो जाए, शायद कुछ छोटी मोटी इंजरी ना हो जाए, ऐसी सिचुएशन में क्या वो कमी खलेगी?
बिल्कुल।
अश्विन क्या अहमदाबाद के मैदान पर आपको लगता है कि होने चाहिए?
डेफिनेटली होने चाहिए, क्योंकि अखिल के साथ मैं जाऊंगी। पिच भी थोड़ी सी धीमी है तो आपको स्पिनर्स वहां पर अच्छा आ, अच्छा रहेगा स्पिनर्स अगर वहां पर रहेंगे। जडेजा है, कुलदीप है, हमने देखा था कि पिछली बार भी आप स्ट्रगल कर रहे थे, शमी आए उन्होंने विकेट चटकाए, अच्छी बात है, लेकिन फिर भी आ, कई बार हमने देखा है कि विकेट्स नहीं आते, तो वहां पर हार्दिक पांड्या की डेफिनेटली कमी तो खलेगी।
हम्म।
आ, उनका होम ग्राउंड भी है और वहां पर अच्छी वो बल्लेबाजी भी करते हैं और गेंदबाजी भी उनकी कमाल की हुई है।
हम्म।
तो मैं कहूंगी कि यहाँ पर शायद, क्योंकि सूर्या, देखिए सूर्या की भी गलती नहीं कहूंगी, आपने जिस तरीके से कहा टीम गेम है और जितनी उनको बॉल मिलेगी उतने ही वो खेलेंगे, रन बनाएंगे।
रन बनाएंगे।
तो मेरे हिसाब से आप अश्विन को भी ले सकते हैं, क्योंकि सेमीफाइनल में हमने
और अश्विन के आंकड़े भी मैं बता दूंगा, बड़े कमाल के रहे नरेंद्र मोदी स्टेडियम में। तीन वनडे खेले हैं, पांच विकेट लिए हैं, चार टेस्ट मैच खेले हैं, लाल गेंद के साथ छब्बीस विकेट लिए हैं, चार टी ट्वेंटी मैच खेले हैं, वहाँ पे भी छः विकेट लिए हैं। ऐसे में आईपीएल के भी दो मैचों में यार पाँच या चार विकेट उनके नाम पे दर्ज हैं। तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम के विकेट जो है वो पूरी तरीके से अनुरूप है आर अश्विन के। बैटिंग भी वो कर लेंगे। अगर आपको डर सता रहा है कि सूर्या को नहीं खिलाया, बल्लेबाजी में गहराई नहीं मिलेगी,
हम्म
हम्म।
तो अश्विन आपके लिए बैटिंग कर सकते हैं। मैं तो बिल्कुल नहीं चाहूँगा अश्विन की बल्लेबाजी आई, लेकिन अश्विन बैटिंग आपके लिए कर सकते हैं।
चिराग आप बताइए, आप मतलब कई कई देर से आप सवाल पूछ रहे हैं, तो नहीं आप
मुझसे कोई सवाल ही नहीं पूछता ना, मैं यार यही बोलता
मैं मैं तो खुद
सवाल
हूँ।
आपसे, अब मैं पूछता हूँ आपसे सवाल, आप देखना चाहेंगे अश्विन को?
सवाल यही सवाल था मेरा भी, आपने वो सवाल मेरा सवाल ले लिया, तो आपके हिसाब से क्या लगता है कि हार्दिक की कमी खेलेगी, सूर्या को बाहर करो और अश्विन को अंदर लो?
देखिए देखिए ऑब्वियसली आपका बैलेंस तो तभी बनता है जब आप छह गेंदबाजों के साथ खेलते हैं और किसी का भी ऑफ डे हो सकता है और आपकी टीम में ऑलराउंडर्स होना ज़रूरी है। एक से काम नहीं चलता, इनफैक्ट आपके पास दो ऑलराउंडर्स होना ज़रूरी है, तभी आपकी टीम बैलेंस आ पाएगी। आप दूसरी तरफ देखेंगे ना, ट्रेविस हेड भी गेंदबाजी कर लेंगे, मिचेल मार्श भी गेंदबाजी कर लेंगे, बाकी जो गेंदबाज हैं वो तो हैं ही।
हम्म
ग्लेन मैक्सवेल दस ओवर निकाल के जा रहे हैं
ग्लेन मैक्सवेल दस ओवर निकाल देंगे, एडम जैम्पा है, पैट कमिंस है,
ट्रेविस हेड ने तो दो विकेट लिए भी थे,
पिछले मैच में,
जॉश हेजलवुड है, मिचेल स्टार्क है, मतलब गेंदबाज भी पूरे हैं, बल्लेबाज भी पूरे हैं। तो ऐसी स्थिति में आप कई बार फंस जाते हो।
और
हालांकि अभी तक ऐसा कोई मैच नहीं आया जिसमें आप फंसे हो, लेकिन आपको पता नहीं है कि किस दिन वो मैच आ सकता है।
नहीं न्यूजीलैंड वाला मैच था, फंस सकते थे। और एक कल आप ही ने बताया था नीदरलैंड वाले मैच में, जब मैं
हम्म।
दो विकेट
दिवाली की छुट्टी मना रहा था, आप दोनों काम कर रहे थे, वो एक गेंद आके लगी थी गले पे शायद सिराज के,
हम्म। हम्म।
सिराज को, बिल्कुल।
वो एक इंजरी हो सकती थी क्योंकि उनके ओवर काफ़ी बचे हुए थे। वहाँ पे अगर इंजरी हो जाती तो इंडिया परेशान होता। हालांकि इंडिया मैच जीता, कॉम्प्रिहेंसिवली विक्ट्री थी, लेकिन इंडिया फंस सकता था। प्लस अश्विन को खिलाने का दूसरा जो मैटर है वो ये है कि ऑस्ट्रेलिया उनसे डरता है।
हम्म।
एक टाइम था जब ऑस्ट्रेलिया हरभजन सिंह से डरता था, ऑस्ट्रेलिया अश्विन से डरता है क्योंकि इंटरनेशनल क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में 145 विकेट अश्विन ने कंगारुओं के खिलाफ लिए हैं।
हम्म। हम्म।
स्मिथ उनको नहीं खेल पाते हैं पिछले 2-3 साल से। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी याद होगी 2020-21, चार टेस्ट मैच थे, अश्विन तीन खेले थे और तीनों बार स्मिथ को आउट किया था। ये चीज़
और इसमें एक और एक और भी फैक्टर है अखिल, अगर आप देखेंगे नई गेंद के साथ शायद आप रविंद्र जडेजा और कुलदीप यादव में से किसी को भी नई गेंद नहीं दे सकते, क्योंकि नई गेंद से दोनों खिलाड़ी गेंदबाजी नहीं करते हैं।
नहीं करते हैं अश्विन,
लेकिन अश्विन दूसरी तरफ अगर आप देखें तो वो नई गेंद के साथ गेंदबाजी कर लेते हैं और सामने ट्रेविस हेड और डेविड वार्नर दोनों लेफ्ट आर्म बल्लेबाज,
दोनों लेफ्ट आर्म।
हम्म।
बहुत बड़ा फैक्टर हो जाता है ऑस्ट्रेलिया की टीम में। अगर आप लेफ्ट आर्म बल्लेबाज देखेंगे तो अश्विन उनके लिए और इनफैक्ट स्टीव स्मिथ जो कि राइट हैंड बैट्समैन है उनके लिए बहुत बड़ा खतरा है।
स्टीव स्मिथ, स्मिथ और लाबुशेन दोनों को ही स्मिथ ने, अश्विन ने परेशान किया था जब वो इंडिया टूर पे आए थे तब भी, और जब हम ऑस्ट्रेलिया गए थे तब भी। तो सोचिए जब ऑस्ट्रेलिया की विकेटों पे अश्विन स्मिथ को और लाबुशेन को परेशान कर सकते हैं तो अहमदाबाद में नज़ारा क्या होगा।
हम्म।
बिल्कुल, अब काफ़ी सारे लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। न्यू लाइफ कह रहे हैं 400 रन बनेंगे। ए के भट्ट जी कह रहे हैं इंग्लैंड का जो हाल हुआ था वैसा ही ऑस्ट्रेलिया का होगा, हमारे बॉलर्स को कोई नहीं रोक सकता, आ, ऐसा नहीं होगा, फिफ्थ बॉलर ही सही है, एनएसजी का मानना है। वो कह रहे हैं कि नहीं, पांच बॉलर ही ठीक हैं, सूर्या को खिलाइए।
पांच बॉलिंग।
सूर्या का रोल भी जो है वो भी क्लियर है, वो ज़्यादा लंबी बैटिंग आपके लिए नहीं कर सकते या नहीं, उनका रोल ही वो नहीं है, कर सकते हैं नहीं कर सकते तो बात बात की है अंकिता, लेकिन ये बहस का मुद्दा रहेगा।
हम्म।
आप सभी लोग जितने भी लोग हमें देख रहे हैं आप भी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए क्या सूर्या की जगह अश्विन को खिलाना चाहिए इस मैदान पर।
और
आपकी राय हम ज़रूर रखेंगे सभी के सामने भी।
और बात सिर्फ ये भी नहीं है ना कि आप <laughs> सूर्या को एक दो ओवर खेलने आएंगे या
और
हम्म।
कितनी गेंद खेलने आएंगे, वो उनका जो फिनिशर वाला रोल है। बात यहाँ पे ये है कि पांच गेंदबाज में से चलिए पांच के पांच अच्छा चल गए, विकेट भी ले गए, कोई अगर इंजरी हो गई, किसी का पैर मुड़ गया, किसी का ऑफ डे हो गया, तब आप क्या करेंगे?
हम्म
तब आप चाहेंगे कि विराट कोहली बॉलिंग करने आए, रोहित शर्मा बॉलिंग करने आए?
ऑस्ट्रेलिया के सामने तो बिल्कुल नहीं।
ऑस्ट्रेलिया के सामने बिल्कुल
दिल
<laughs>
नहीं।
पर हाथ रखकर आप ही बता दीजिए, आप चाहेंगे नहीं चाहेंगे ना? आप चाहेंगे कि तब आपको कमी खलेगी, यार शार्दुल ठाकुर होता तो वही अच्छा था, अश्विन होता वो अच्छा था, ये दोनों पानी पिलाते हुए अच्छे लगेंगे।
नहीं, शार्दुल ठाकुर तो शायद कोई नहीं
नहीं, तब इंडिया यही सोचेगा ना कि इससे अच्छा तो शार्दुल ठाकुर को ही खिला लेते, अश्विन को खिला लेते।
हम्म तो कुछ चुनिंदा खिलाड़ी हम बात करते हैं ना, जैसे यार बात करते हैं स्टीव स्मिथ इस वर्ल्ड कप में उतना अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाए, जो रूट नहीं परफॉर्म कर पाए, जॉस बटलर नहीं परफॉर्म कर पाए, बाबर आजम नहीं परफॉर्म कर पाए।
हम्म।
शायद आप इंडिया में से अगर किसी का देखें जो शुरुआती मैचेस में खेले, वो शार्दुल ठाकुर भी थोड़ा सा आपकी कमजोर कड़ी थी टीम की।
जी बिल्कुल।
बिल्कुल कमज़ोर कड़ी थी, पूरे ओवर के स्पेल भी नहीं थे, बैटिंग का तो मौका ही नहीं मिला खैर उनको। लेकिन ठीक है, जब आप लगातार मैच खेलते हैं आपकी फॉर्म भी तभी सुधरती है। आपने तीन मैचों के बाद उनको बाहर किया, शमी अंदर आए और जिस तरीके का परफॉर्मेंस शमी का रहा है, लीडिंग विकेट टेकर हैं, छः मैच तेईस विकेट, कल भी उनके खाते में विकेट आने वाले हैं।
हम्म।
और ये player man of the series भी लेके जाएगा, देख लीजिएगा।
हम्म रमकेश जायसवाल जी लिख रहे हैं सूर्या को मत खिलाओ, तो एक वोट ये भी आ गया है। सूर्या की जगह किसे खिलाएं?
जीत गया मैं।
रमकेश जी आप भी बताइए, जायसवाल साहब की किसे खिलाया जाए जरूर बताइए आप भी कुछ कमेंट्स अगर अंकिता वहां पर।
बिल्कुल, मसूद आलम जी कह रहे हैं कि अगर आपको कोई मैच जिता सकता है तो वो है मोहम्मद शमी।
मोहम्मद शमी, नो डाउट,
हम्म। देखिए वहाँ पर तो चलिए अहमदाबाद की पिच है, वहाँ पर वो गुजरात के लिए खेलते भी हैं, तो डेफिनेटली शमी से तो उम्मीद रहती है। आपने देखा होगा कि दो विकेट लिया था, उसके बाद भी कोई ऐसा गेंदबाज नहीं आ पाया था जिन्होंने विकेट लिया हो। उन्होंने आके एक विकेट पार्टनरशिप को तोड़ी थी।
अच्छा अखिल, क्या क्या फर्क पड़ता है इस चीज से, कितना फर्क पड़ता है कि आपका होम ग्राउंड है, आप गुजरात टाइटंस के लिए खेलते हैं?
अगर मैं न्यूजीलैंड की बात करूँ तो डेफिनेटली यहाँ पर शमी।
हालांकि बाकी जितने भी खिलाड़ी हैं टीम इंडिया के वो भी अहमदाबाद में बहुत खेले हैं, वो आईपीएल में भी एक दो एक दो मैच हर बार खेलते हैं, तो क्या थोड़ा अतिरिक्त मदद मिलती है मोहम्मद शमी हो चाहे शुभमन गिल हो?
सभी खेलते हैं। मदद इसलिए अतिरिक्त मिलती है क्योंकि सात चौदह में से सात मैच आपको अहमदाबाद में ही खेलने हैं।
हम्म
आप ऑफ डे पे भी जब आपका मैच नहीं होता, ब्रेक टाइम होता है और हर टीम को छः सात दिन का ब्रेक भी मिलता है, तब भी आप अहमदाबाद में ही प्रैक्टिस करते हैं, वहाँ की लोकल विकेट पे खेलते हैं, मेन विकेट पे खेलते हैं, तो उससे आपको मदद मिलती है।
हम्म
आपको पता रहता है कब बाउंस मिलेगा, कब पिच धीमा होगा, कब मैं चौके छक्के मार सकता हूँ, तो थोड़ा आइडिया हो जाता है।
हम्म
और जब आप दो साल से लगातार एक ही स्टेडियम में खेल रहे होते हैं तब आपको वाकई में होम कंडीशन होती है, आपको उसका फ़ायदा शत प्रतिशत मिलता है।
हम्म मतलब अगर मुंबई में मैच होता तो टीम इंडिया को ज़्यादा बेनिफिट होता, क्योंकि तीन खिलाड़ी थे फिर हमारे पास, रोहित शर्मा, बुमराह, surya kumar yadav.
पिछले मैच में देखा ही है। नहीं, पिछले मैच में देखा ही है।
410 रन।
अब बल्कि पिछले मैच में किसी ने बात नहीं की थी अय्यर की। अय्यर का भी वो होम ग्राउंड था, उन्होंने रोहित से बढ़िया पारी खेली।
हम्म हम्म
खैर रोहित का काम अलग था, अय्यर का काम अलग था, बुमराह का भी स्पेल अच्छा था, तो इन तीनों ने ही कंप्लीटली एक पैकेज अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया था।
हम्म हम्म तो चलिए फिलहाल देखिए यहाँ पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं, आप लोग भी चर्चा में शामिल होइए और बताइए आपको क्या लगता है India versus Australia world cup 2023 का ये फाइनल गुजरात के अहमदाबाद में नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ये मुकाबला खेला जाएगा। और हम सभी तो यही बात कर रहे हैं कि वर्ल्ड कप हमारा है। आप लोग भी बताइए कल सबसे बड़ा हीरो कौन रहने वाला है। यहाँ पर पोल भी हमने दिया था।
वैसे एक एक बुरा स्टैट्स बताऊं आप लोगों को?
नहीं, पहले मैं कमेंट्स पढ़ दूं फिर आप पूरा स्टेट्स बताना, क्योंकि उसके बाद और कमेंट्स आ जाएंगे।
बिल्कुल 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 नहीं, जनता सबसे पहले,
बिल्कुल, एन एस जी कह रहे हैं ये सर सही बात है। अब किस बात के लिए कहा था, मैं शायद लेट हो गया पढ़ने में।
प्लीज़ बताइए।
अभिषेक कुमार जी कह रहे हैं गिल का हंड्रेड आ रहा है। चौधरी ब्रदर्स कह रहे हैं अपना किंग है ना। रमकेश जी कह रहे हैं अश्विन को ही खिलाओ, सूर्य को मत खिलाओ। एन एस जी कह रहे हैं जडेजा सर कल अपने घर से अपने घर सबसे ज्यादा पांच विकेट निकालेंगे गुजरात।
हाँ, गुजरात।
शमी,
हम्म।
अभिषेक कुमार जी कह रहे हैं कि रोहित
जडेजा
जडेजा,
सौ मारना चाहिए, शतक नहीं लगा है अभी तक, अभी एक लगा है सर, वही अखिल जी कह रहे थे कि हम्म राजेंद्र शर्मा जी कह रहे हैं फाइनल मैच में सूर्या सौ रन बनाएगा, अगर ये
अफगानिस्तान के खिलाफ था वो शतक,
अरे बाप रे,
नौबत आती है तो मेरे हिसाब से पहले बहुत दिक्कत आ जाएगी, मतलब शुरुआत में खून सूख जाएगा आपका पूरा।
मतलब छठे नंबर पे बैटिंग करने आएंगे सूर्या,
नहीं, शुरुआत में आपका पूरा खून सूख जाएगा जब सूर्या शतक बनाएंगे तो वो बहुत दिक्कत आ जाएगी।
हमारा भी सूख जाएगा।
बहुत दिक्कत आ जाएगी।
एक बार जी कह रहे हैं जो टीम है वही बेस्ट है, कोई बदलाव नहीं होना चाहिए। हालांकि ये एक पक्ष है जिसके मैं थोड़ा बहुत फेवर में रहता हूँ कि आप जीत रहे हैं, आप ठीक है, आप विनिंग कॉम्बिनेशन को कई बार हम नहीं बदलते हैं। अभिषेक कुमार जी कह रहे हैं रोहित सौ करेगा, शमी बनेगा नंबर वन, सुरेशा जी कह रहे हैं यहाँ पर। पोल जो हमने किया था कल कौन बनेगा मैच का हीरो, सैंतालीस फीसदी लोग कह रहे हैं कि विराट कोहली, अट्ठाईस फीसदी लोग रोहित शर्मा, उन्नीस फीसदी लोग मोहम्मद शमी, छः फीसदी लोग जसप्रीत बुमराह।
हम्म।
भुवनेश्वर को खिलाओ, नीलेश जी कह रहे हैं भुवनेश्वर को खिलाओ।
भुवनेश्वर भुवनेश्वर की जो रिपोर्ट से आपको बता दूं कि टी ट्वेंटी सीरीज शुरू होने वाली है तेईस तारीख से, शायद भुवी का उसमें कमबैक होगा, क्योंकि मुश्ताक नहीं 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 वो ज़्यादा बड़ी बात हो जाएगी।
क्या कैप्टन बनाए जा सकते हैं? हम्म
मुश्ताक अली ट्रॉफी में उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया था यूपी के लिए, तो हो सकता है उनका कमबैक हो।
हम्म
जहाँ तक बात है कप्तानी की,
I think भुवनेश्वर ने की है इंडिया की कप्तानी एक दो मैचेस
surya kumar yadav.
नहीं नहीं भुवनेश्वर ने नहीं की, एसआरएच की की है, हैदराबाद की
के लिए, शायद नहीं की। ओके, तो देखिए, और जिस आ, मैं जो बात कर रहा था यहाँ पर, आ, टीम जब विनिंग कॉम्बिनेशन आप चेंज नहीं करना चाहते हैं तो जब आपका मोमेंटम बना होता है, आप एक साथ खेल रहे हैं लगातार, तो शायद ये एक फैक्टर हो सकता है कि टीम में चेंज ना हो।
हो सकता है, लेकिन खुदा ना खास्ता कल खराब दिन हुआ तो पूरा इंडिया, हम तीनों, हमारा पूरा न्यूज़ रूम, करोड़ों 140 करोड़ देशवासी यही कहेंगे यार सूर्य को बैठा देते, अश्विन को खिला लेते,
एक एक गलती
हम्म अनिल कुंबले को खिला लेते, मोंगिया को बाहर कर देते।
शार्दुल को खिला लेते, किसी को खिला लेते, चलता कई सारी बातें होती। हाँ वो 2003 वाली बात आ जाती कि यार
हाँ
आ जाती।
तब सचिन बड़ा शॉट ना खेलने जाता, सिंगल ले लेता, चौका तो मारा ही था,
नहीं, अनिल कुंबले को खिला लेते, हाँ दिनेश मोंगिया को ना खिलाते।
अनिल कुंबले को खिला लेते 2003 वाले वर्ल्ड कप में तो शायद।
ना खिलाते।
अंकिता, एक और फैक्टर भी है यहाँ पर, आ, क्योंकि अभी जो हम पोल जसप्रीत बुमराह के लिए।